गाजयबाद में हाली में कुत्तों के हमलों की कई घटनाएं सामने आई हैं जिसको देखते हुए गाजयबाद नगर निगम ने कुत्तों की आक्रामक नसलों के पालने पर रोक लगाने का फैसला किया है महानगर क्षित्र में पिट बुल रोट विलार और डोगो अर्जेंटीनो नसल के पंजी करण पर रोक लगा दी गई है हाली में कानपुर नगर निगम ने भी आक्रामक कुत्तों के पालने पर रोक लगाने के लिए प्रस्ताव पास किया था गाज़बाद नगर निगम के द्वारा कानपुर नगर निगम द्वारा पास किये गए प्रस्ताव पर काफी समय से विचार किया जा रहा था वहीं दूसरी तरफ शहर में कुछ ऐसे लोग हैं जिनोंने पहले से पिटबुल, गोटविलर और डोगो अरजेंटीनो नसल के कुत्ते पाल रखे हैं यह अनार उगा के हर साल एक एकड़ की जमीन पर दस लाख कमा रहे हैं उनसे सीखना है तो फ्रीडम आप को अभी डाउनलोड कीजिए जन्वरी से कोई भी डॉग इन तीनों डॉग्स का रखेशन गाजयवाद नगरिंगम नहीं करी गाजयवाद में हाली में कुत्तों के हमलों की कई घटनाएं देखने को मिली हैं हाली में संजय नगर में 10 साल के बच्चे पर पिटबुल के हमले की बात करें तो पिटबुल के हमले के बात बच्चे को तकरीबन चहरे पर 300 से जादे टांके आये थे इसके साथ ही राजनगर एक्स्टेंचन में भी लिफ्ट में कुट्टे ने बच्चे पर हमला कर दिया था वहीं वैशाली इलाके की एक सुसाइटी में पिटबुल ने 11 साल की छात्रा को दोनों टांगों पर हमला करके गहरे जख्म बना दिये था ये अनार उगा के हर साल एक एकड़ की जमीन पर 10 लाक कमा रहे हैं उनसे सीखना है तो फ्रीडम आप को अभी डाउनलोड कीजिए